नमस्कार, shreshth bharat देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं आरज़ू दुबे। rakhi sawant जैसी औरतों से बात करना बेहद खतरनाक है। राखी जैसी महिलाएं किसी के साथ कुछ भी कर सकती हैं। rakhi sawant के पूर्व पति आदिल खान अपनी ही पत्नी पर इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। आदिल ने यह भी आरोप लगाया है कि राखी ने रितेश को बिना तलाक दिए उनसे शादी की। धोखाधड़ी के आरोप में जेल काटने के बाद बाहर आए आदिल ने अपनी पूर्व पत्नी राखी पर आरोपों की छड़ी लगा दी है।
कहाँ से प्रेग्नेंट हो सकती है यार? हॉस्पिटल में बैठ के हम लोग, when she was admitted in hospital, मैं उसके साथ तो बैठा था पूरी दिन रात दिन रात 3 दिन बैठ के। उसका यूट्रस का कुछ ऑपरेशन होके उसको she had to get it removed because उसकी उम्र हो गई थी, she was almost 50, उसका कुछ प्रॉब्लम था, वो हर पर्सनल प्रॉब्लम। ये राखी जैसी औरतें जो होती है ना, इनसे बात भी करना बहुत डेंजरस होता है। ये कुछ भी कर सकते हैं हमारी ज़िंदगी में।
rakhi sawant पर आरोप लगाने वाले इस शख्स का नाम आदिल खान है। यूं तो ड्रामा क्वीन rakhi sawant की जिंदगी में ड्रामों की कोई कमी नहीं है, लेकिन अब एक और नया ड्रामा उनकी रियल लाइफ में शुरू हो गया है। rakhi sawant के ex husband Adil Khan हाल ही में जेल से बाहर आए और आते ही अपनी पूर्व पत्नी rakhi sawant पर हैरत अंगेज आरोपों की छड़ी लगा दी।
लास्ट दिवाली राखी गई थी दिवाली के एक शो में which is in London. Apparently हम दोनों ने सेम एयरपोर्ट शेयर किया था, मैं दुबई गया और राखी गई London. Immediate after that London की से जब she came back to Dubai, I got to know Rakhi Ritesh से कनेक्शन में थी, बात कर रही थी। मुझे ये चीज़ें पता चली। मैं देखता था, एक दिन मैंने देखा कि कुछ कॉल्स आ रहे थे रितेश के या मैसेजेस आ रहे थे, वो पॉपआउट जो आता है आईफोन में जो यूजुअली होता है। Then immediately उसके 8-10 दिन बाद राखी मराठी बिग बॉस में चले गई। तो I started investigation, ये क्या हुआ था, किधर हुआ था, जिसमें मैंने राखी के फ़ोन में already I heard this conversations की राखी बोल रही थी रितेश को, ये सॉरी रितेश राखी को बोल रहे थे कि ये 7 से 8 दिन जो मैंने तुम्हारे साथ यूके में बिताई है मेरे ज़िंदगी के बेस्ट दिन है। पता नहीं जब हम साथ में रहते थे एक घर में आप इतनी रोमांटिक नहीं थी। I was literally shock, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, मैं क्या बताऊं। जब मैं इन्वेस्टिगेशन करना I started in my own sources, मुझे पता चलता है rakhi sawant already properly married थी रितेश से, जो वो बोल रही थी बार बार कि मैं रितेश से शादीशुदा नहीं हूँ, जो मुझे बोला गया था। और मीडिया में उसने 1 से 10 बार बोला है कि रितेश भाग गया था, शादी हमारी नहीं हुई थी। और शायद ये भी कहा था कि रितेश की पहले शादी हुई थी, ये मुझे पता चला, इसलिए वो ये ड्रामा।
जब मुझे पता चला राखी लीगली रितेश से शादी कर चुकी है, लीगली प्रॉपर तरीके से, और राखी ने रितेश को डाइवोर्स नहीं दिया है, इसके बावजूद उसने मुझे शादी किया है। हम जब अंधेरी की कोर्ट में गए थे शादी के टाइम में, राखी स्टेटस की जगह में राखी ने साफ साफ लिखा था सिंगल। तो मैं क्या प्रूफ करूं, मैं क्या सोचूं एज अ प्रूफ, सिंगल तो सिंगल।
पूर्व पत्नी rakhi sawant से धोखाधड़ी करने के आरोप में जेल गए आदिल खान हाल ही में बाहर आए हैं। जेल से बाहर आते ही आदिल खान ने राखी पर जब आरोपों की छड़ी लगाई तो राखी भी कहां चुप बैठने वाली है। राखी ने भी वीडियो जारी कर आदिल के आरोपों को बेबुनियाद बताया है। साथ ही उन्होंने अपने वकील के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक एक कर सारे आरोपों का जवाब दिया है।
नहीं, मैं आदिल को अपना हस्बैंड नहीं मानती हूँ अब, क्योंकि मैंने डाइवोर्स मैं फाइल कर रही हूँ। उन्होंने इतने घिनौने इल्ज़ाम मेरे पे लगाए हैं कि रितेश और मैं लंदन में एक कमरे में थे, तू तेरे आप छुपाने के लिए मेरे पे इल्ज़ाम लगा रहा है। मैं तो लॉयल हूँ, रितेश ने तो सब बता दिया कि मैं तो लंदन गया ही नहीं हूँ। रितेश ने तो बता दिया, आपके सामने बोल दिया उसका पासपोर्ट का। और नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, पहले मुझे कंप्लीट करने दो।
और बाकी है, बोलो बोलो।
मैं तो लॉयल थी, मैं तो जब से शादी करी आदिल के साथ रितेश को मिली भी नहीं। मैं तो लॉयल थी, मैंने निकाह किया और मैं इस्लाम कभी नहीं छोड़ूंगी। बहुत जल्दी आपको 25 तारीख को एक गुड न्यूज़ मिलेगा जो मैं अभी नहीं बताऊंगी। वो खुदा ने मुझ पर रहम किया है।
आदिल आज भी, सॉरी फाल्गुनी, आदिल आज भी कह रहा है कि राखी मेरी बीवी है और मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ।
आज बोला है।
ठीक है, तो इतना सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है जी।
हाँ, एक जर्नलिस्ट कह रहा है
सिक्के के दोनों पहलू, एक मैं बड़े बड़े ही ऑफिशियल स्टेटमेंट दे रहा हूं आधिकारिक तौर पर कि आज भी आदिल राखी को अपनी बीवी मानता है और बहुत प्यार करता है। ये उसका स्टेटमेंट है और इसको आप नोट कीजिए।
प्रेस कॉन्फ्रेंस के।
ये आज की बात कर रहा हूं मैं।
राखी का कहना है कि जो शख्स 6 महीने तक जेल काट कर आया है उसकी बात पर आखिर लोग विश्वास क्यों कर रहे हैं। राखी ने अब अपने पूर्व पति के खिलाफ कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का फैसला लिया है। उधर आदिल का भी कहना है कि समय आने पर वो सबूतों को सबके सामने लाएंगे। राखी और उसके पूर्व पति के बीच झगड़े की खबर ने सोशल मीडिया पर काफी चहल पहल सी ला दी है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे shreshth bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shreshth bharat.